Hello everyone, in this video we will discuss a novel Untouchable और इसको लिखा है Mulkraj Anand ने। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इस नोवेल के बारे में, इसके टाइटल के बारे में, themes के बारे में, Summary के बारे में और इसमें जो characters हैं वो किस तरह से काम कर रहे हैं, किस तरह की techniques यूज़ हुई है और किस तरह से इसमें issues को रेज़ किया गया है, ये सारा हम कवर करेंगे इस नोवेल में। सो स्टार्ट करते हैं नोवेल को और सबसे पहले characters की बात कर लेते हैं। तो इसके कुछ मेन characters हैं बाखा, लाखा, हवलदार चरत सिंह, सोहिनी, पंडित कालीनाथ, रामचरण और छोटा। अब रामचरण और छोटा ये दोनों फ्रेंड्स हैं बाखा के और बाखा जो है ये इसका मेन करेक्टर है। नेक्स्ट करेक्टर है कर्नल हचिनसन और मैरी हचिनसन, ये दोनों क्रिश्चियंस हैं। जो स्टोरी की स्टार्टिंग है वो स्टार्ट होती है, नोवेल स्टार्ट होती है बाखा करेक्टर से जो कि इसका प्रोटोगोनिस्ट है और ये शो करता है जो माइनॉरिटी कास्ट है इंडिया की, जो S C S T schedule caste है उनको प्रेजेंट करता है कि किस तरह से इनकी सिचुएशन थी जब हम ब्रिटिशर्स के अंडर में थे और या फिर उनसे आज़ाद होने के बाद भी जो कंडीशन थी शेड्यूल्स की वो किस तरह से थी, वो किस तरह के कामों में इन्वॉल्व थे और उनकी जो हालात थी उनको किस तरह से समझ-, समझते थे अपर कास्ट के लोग। इस नोवेल में बाखा के एक दिन के शेड्यूल को प्रेजेंट करती है नोवेल। बाखा के जो माइंड था, जो थॉट था, उसको पूरा चेंज कर देती है। जो लाखा है वो फादर है बाखा का और लाखा हेड है यहाँ पे जितने भी स्वीपर्स हैं उनका। अब यहाँ पे बात हो रही है जो स्वीपिंग का काम है वो हमेशा यही लोग करते थे, इनको समाज में नीच समझा जाता था और इनको यही काम करना होता था। कहानी की शुरुआत कैसी होती है कि सुबह सुबह जो बाखा है उसको जगा, जगाया जाता है, जो लाखा उसका फादर है वो उसको जगाता है अब्यूजिंग वर्ड्स के साथ कि अभी तक तो सो रहा है और ये है वो है। उसकी तबीयत जो है वो ठीक नहीं होती लाखा की, इसीलिए बाखा को आज काम पे जाना होता है। कौन सा काम? स्वीपिंग का काम, जो लैटरिन स्वीपिंग का काम करते थे। उसके बाद वो उठता है और काम पे चला जाता है। वो घरों पे जाके काम करता है और उसे प्यास लगती है काम के ड्यूरेशन ही, तो वो घर आता है और अपनी बहन को पानी के लिए बोलता है, लेकिन उसके घर में पानी नहीं होता है। तो जो उसकी बहन है, उसकी बहन का नाम है सोहिनी। सोहिनी पानी के लिए कुएं के पास जाती है जहाँ पे एक लंबी लाइन होती है और बैठ के दूर खड़ी होकर इंतज़ार करती है, क्योंकि ये लोग खुद कुएं से पानी नहीं निकाल सकते थे, इनको पानी कोई निकाल के देता था। तो जो हमारा नेक्स्ट करेक्टर है पंडित कालीनाथ, वो आता है और इसकी इसको पानी देता है और बोलता है कि इसके बदले में तुम्हें मंदिर की सफाई करना, करनी पड़ेगी। सोहिनी इस बात से एग्री करती है क्योंकि उसके पास कोई ऑप्शन तो है नहीं और उसको पानी भी चाहिए और उसके भाई को प्यास लगी है बाखा को, इसलिए वो इस बात से एग्री करती है और पानी लेके चली जाती है। पी-, पानी पीने के बाद जो बाखा है वो दोबारा से अपना सफाई करने के काम पर चला जाता है। अपर कास्ट हिंदू से टकरा जाती कि गलती कुछ नहीं होती है, बट यहाँ पे टकराने से वो क्या होता है, जो अपर कास्ट पीपल होता है वो बोलता है कि वो पॉल्यूट हो गया है, उसे पॉल्यूट कर दिया गया है और उसे बोला जाता है बाखा को कि तुमने वार्न करके क्यों नहीं आए तुम।
उसे कोई नहीं बचाता, वो इसी तरह पब्लिक में पिटता रहता है, लोग एंजॉय करते हैं, जो छोटे छोटे बच्चे हैं वो उस पर हंस रहे होते हैं। वहीं पे एक मुस्लिम तांगे वाला आता है और वो भाका को उन लोगों से बचाता है। आते टाइम भाका जैसे ही देखता है कि मंदिर के पास कुछ भीड़ लगी हुई है, वो पहले तो कोशिश करता है कि वो पहले मंदिर में जाएगा, लेकिन जैसे ही वो मंदिर की दो सीढ़ियाँ चढ़ता है तो कोई उसे पीछे से आवाज़ देता है और उसे लगता है कि उसे रोका जा रहा है। ये जो मंदिर है यहाँ पे उसे शिव शिव जी की मूर्ति दिखाई देती है जिसपे एक स्नेक होते हैं, स्नेक गॉड के नाम से इसको नोवेल में प्रेजेंट किया गया है। जैसे वो दूसरी डायरेक्शन में अपना सिर घुमाता है, वो देखता है कि मंदिर के साइड में ही बहुत सारी बहुत सारे लोग जो हैं वो इकट्ठे हैं। वो वहाँ पे जाके देखता है तो देखता है कि उसकी बहन को पंडित कालीनाथ वहाँ पे सबके सामने उस पर चिल्ला रहा है और लोगों की भीड़ भी उसकी बहन को ही चिल्ला रही है। यहाँ पे जो खेल है वो कुछ और ही है, लेकिन पंडित कालीनाथ ने जो कि एक अपर कास्ट हिंदू है, पुजारी है, उसने लोगों को भड़का दिया और जो लोग हैं वो भी शेड्यूल कास्ट के लोगों के टूवर्ड्स अपना बिहेवियर शो कर रहे हैं कि किस तरह से था उस टाइम पे। अनटचेबिलिटी को शो किया गया है, जिन्हें अछूत माना जाता था। सोहिनी जो है वो बताती है अपने भाई भाका को कि हुआ क्या है और उसके बाद वो उसे घर भेज देता है। अब सोहिनी का जो काम था खाना मांगने का, भाका उसे घर भेजकर खाना मांगने खुद चला जाता है। जो उसकी सिचुएशन होती है वो बहुत ख़राब होती है। उसे रोटी किस तरह से मांगना पड़ता है, ये कोट एंड कोट लाइंस हैं, bread for the sweeper mother, bread for the sweeper, इस तरह से। आप देख सकते हैं किस तरह पूरे दिन काम करने के बाद भी जो सिचुएशन थी Untouchable पीपल्स की, वो किस तरह से थी, किस तरह से उनको लोगों से मांगना पड़ता था रोटी को। और जो लोग थे वो ऐसे हैं कि वो रोटी को उनके हाथों में ना देकर जैसे कुत्ते को रोटी फेंकते हैं उस तरह से इनके ऊपर रोटी को फेंका जाता था और उसके बदले में इनसे काम लिया जाता था। अब जो भाका है उसका एक दिन का एक्सपीरियंस बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा, क्योंकि उसे इससे पहले तो कुछ पता ही नहीं था कि जो सोसाइटी है इसमें इस तरह से बिहेव करते हैं, क्योंकि वो काम में इन्वॉल्व नहीं था। लेकिन आज उसके फादर की तबीयत ठीक नहीं थी, इस वजह से वो इस काम पे निकला था। तो जब वो घर जाता है उसने बहुत बुरा फील किया अपने पूरे दिन को। कभी किसी ने उसे डर्टी डॉग बोला, कभी सन ऑफ द पिग बोला, इस तरह की लाइंस जो हैं वो उसके लिए यूज़ की गई। उसके बाद सोहिनी के साथ जो भी हुआ वो जाके अपने फादर को बताता है। लेकिन यहाँ पे जो उसका फादर है लाखा, वो बहुत डिप्लोमेट पर्सन है। वो भाका कोई डांट मत करो, हम इनके साथ कभी नहीं हो सकते, ये हमसे ऊपर ही रहेंगे। और वो ये भी बताता है कि एक बार ऐसे ही किसी अपर कास्ट डॉक्टर ने भाका की जान बचाई थी।
जान बचाई।
अब अपसेट होके जो भाका है वो चला जाता है रामचरण, जो कि उसका फ्रेंड होता है, और छोटा के साथ। आज रामचरण की बहन की शादी थी। यहाँ पे एक मरमर देखने को मिलता है कि जो भाका है वो रामचरण की बहन को पसंद करता था और उससे शादी करना चाहता था, लेकिन जो रामचरण की माँ है उसने रामचरण की बहन की शादी किसी और से तय कर दी। वो एक वॉशरमैन है, धोबी है, जिसने दो सौ रुपये उसे दे दिए और दो सौ रुपये पाते ही उसकी माँ ने उसकी शादी उस धोबी से तय कर दी।
तो कहीं ना कहीं वो ज़्यादा खुश नहीं है उस शादी में जाके, लेकिन फिर भी जो उसने आज पूरे दिन में फ़ील किया, इसकी वजह से वो थोड़ा सा चला जाता है अपने दोस्तों के साथ। वहाँ पे जाके जो छोटा है वो पूछता है कि जो चरत सिंह है वो तुम्हें हॉकी देने वाला था, क्या रहा उसका। अब यहाँ पे दोस्तों एक बात हमने यहाँ पे छोड़ दी थी कि जो चरत सिंह है वो एक एथलीट है, हॉकी प्लेयर है। स्टार्टिंग में जो भाका है वो उसके घर जाता है और वो उसे बहुत अच्छे से ट्रीट करता है, वो उसे चाय ऑफर करता है, सोफे पे बैठने को बोलता है और घर में किसी भी ऑब्जेक्ट को टच करने पे वो मना नहीं करता है। जो उसका रिलेशन है वो बहुत अच्छा है, वो बाकी लोगों जैसा नहीं है और अनटचेबिलिटी तो बिल्कुल भी नहीं है उसके दिलो दिमाग में। जो बाका है कहीं ना कहीं एक जो उसकी आंखें होती हैं वो चमक जाती हैं, जैसे उसको याद आता है और वो चला जाता है हॉकी लेने के लिए। चरत सिंह उसे हॉकी देता है और उसके साथ बहुत अच्छे से बर्ताव करता है। हॉकी लेने के बाद वो बाहर निकलता है और कुछ बाबूज बाबूज यहाँ पे ब्रिटिशर्स को बोला गया है कि उनके बच्चे जो थे वो उसके साथ खेलना चाहते थे उसके हाथ में हॉकी देखकर। अब यहाँ पे भी उसकी लड़ाई हो जाती है क्योंकि वो जीत जाता है तो उसको मारने लग जाते हैं जो इन साहिब्स के बच्चे होते हैं, जो इन अपर कास्ट लोगों के बच्चे होते हैं कि वो जीत कैसे गया। उस लड़ाई में एक बच्चे को चोट लग जाती है, एक बच्चा गिर जाता है, छोटा बच्चा जिसे लेके भागा उसकी माँ के पास जाता है और उसकी माँ उसको शुक्रिया ना बोलकर उसको ही गाली देना शुरू कर देती है और बोलती है कि तुमने हमें पॉल्यूट कर दिया, तुमने हमें छू कैसे लिया। तो यहाँ पे वो दोबारा से फेस करता है, दोबारा से अनटचेबिलिटी को फेस करता है कि किस तरह से लोगों का रिएक्शन है वो है। लोगों से परेशान होकर वो गांव के पेड़ के नीचे बैठा होता है जहाँ पे वो एक क्रिश्चियन कर्नल हचिनसन से मिलता है और वो बताते हैं कि हमारे धर्म में, क्रिश्चियन धर्म में ऐसा कुछ भी ऊंच नीच नहीं है, तो तुम हमारे साथ चलो। भाका उसके साथ चला जाता है, लेकिन जैसे ही उसकी वाइफ मैरी हचिनसन भाका को देखती है वो कर्नल हचिनसन पे चिल्लाने लगती है कि कैसे कैसे लोगों को ले आते हो। कहीं ना कहीं यहाँ पे जो भाका है वो फिर से ह्यूमिलिएट फील करता है और वो वहाँ से भी चला जाता है। जब वो रास्ते में जा रहा होता है तो उसने देखा कि कुछ लोगों की भीड़ इकट्ठी हुई है। वो वहाँ पे जाके पता करता है तो पता चलता है उसे कि यहाँ गांधी जी आने वाले हैं और उनकी स्पीच होने वाली है। स्पीच शुरू होती है और गांधी जी की स्पीच जो है वो अनटचेबिलिटी को ही लेके होती है, छुआछूत को लेके होती है, गरीबी को लेके होती है, जिससे वो काफ़ी इम्प्रेस होता है जो भाका है। वहाँ पे कुछ और भी लोग हैं वो आए होते हैं जो कि बात कर रहे होते हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं वो इकट्ठे होते हैं, एडवोकेट्स, डॉक्टर, वो बात करते हैं कि जो अंग्रेज़ हैं वो बहुत जल्दी इंडिया में फ्लश सिस्टम को लाने वाले हैं, कुछ मशीनों को लाने वाले हैं और यहाँ मशीनों से सीधा रिलेशन था फ्लश सिस्टम। तो भाका को बहुत खुशी मिलती है क्योंकि अब उन्हें हाथ से लैट्रिन साफ़ नहीं करनी पड़ेगी और ये खबर सुन के वो वापस अपने घर जाता है और अपने घर जाकर वो इसी को अपने पापा, अपने भाई और अपनी बहन को बताता है। तो इस तरह से हम देख सकते हैं कि किस तरह से ये तो भाका के एक दिन के बारे में बताया गया है कि किस तरह से उसे अनटचेबिलिटी का सामना करना पड़ा, लोगों की बातें सुननी पड़ी। अब अगर हम टाइटल की बात करें Untouchable, तो हाँ डेफिनेटली ये बिल्कुल सुटेबल टाइटल है इसके लिए, क्योंकि इसमें लोअर क्लास प्रोटोगोनिस्ट बनाया गया है। भाखा जो उसकी लाइफ है बहुत पेनफुल लाइफ को दिखाया गया है, सफरिंग को दिखाया गया है, अपर कास्ट को दिखाया गया है। अपर कास्ट को यहाँ देख सकते हैं आप एग्जाम्पल के लिए, जो पंडित कालीनाथ है उसका एग्जाम्पल आप इसमें ले सकते हैं। Slave are better than they are, यहाँ पे बताया गया है कि जो स्लेव की सिचुएशन है वो इनसे कहीं ज़्यादा अच्छी है। इस नोवेल में कई बार वर्ड्स यूज़ किए गए हैं, लाइंस यूज़ करी गई हैं जो कि कोट एंड कोट हैं, like why don't you call your name. तो यहाँ पे बोला गया था भाका को कि जब भी, भी आप जाएंगे आएंगे, आपने टच कर दिया, पॉल्यूट कर दिया, तो आप अपना नाम बोलिए आने से पहले। तो ये हमने देखा था इंडिया में ऐसा था कि कई बार ऐसा भी सुना है कि लोग अपने गले में इस तरह से घंटियाँ भी बांध देते थे ताकि वो चले तो उन्हें पता चल जाए कि कोई शेड्यूल कास्ट पीपल आ रहा है। अगर हम themes की बात करें तो इसमें पेन को दिखाया गया है, सफरिंग को दिखाया गया है, ब्राह्मण्स का एटीट्यूड दिखाया गया, अनटचेबिलिटी दिखाई गई है, हैरेसमेंट दिखाया गया है upper class, upper class people के द्वारा जो लोअर क्लास है उनका। रियलिटी दिखाई गई है हिंदूज़ की, जो हिंदू की रियलिटी थी वो कैसी थी और रियलिटी ऐसी ही थी। सेपरेशन दिखाया गया है एरियाज़ का कि जो शेड्यूल कास्ट के लोग थे वो कहाँ रहते थे और जो अपर कास्ट के लोग थे वो दूसरे एरिया में रहते थे। इसके बाद अगर हम बात करें कि techniques की, किस तरह की techniques यूज़ की है यहाँ पे Mulkraj Anand जी ने, तो यहाँ पर रियलिज्म को दिखाया गया है, यहाँ पे कास्टिसिज्म को भी दिखाया गया है, मुस्लिम को दिखाया गया है, हिंदू वर्ड्स का भी बहुत ज़्यादा यूज़ किया गया है, रियल एटमॉस्फेयर को दिखाया गया है कि जैसे आज की जनरेशन में भी अगर रोड पे कोई किसी को मार रहा होता है तो कोई कुछ नहीं बोलता है। ऐसी नोवेल के अंदर जब भाका को रोड पे मारा जाता है तो वहाँ पे देखने वाले लोग देखते हैं, लेकिन उसे बचाने के लिए कोई नहीं आता। यहाँ पे हाईलाइट किया गया है क्रिश्चियंस के एटीट्यूड को भी कि किस तरह से वो जब देखते थे कि गरीबी है इंडिया में तो उन्होंने अपने धर्म को ऑफर कर दिया, जैसे कि जो कर्नल हचिनसन है वो ले जाते हैं भाका को कि तुम क्रिश्चियनिटी को ले लो। यहाँ पे issues को रेज किया गया है और issues कौन-कौन से हैं, अनटचेबिलिटी को शो किया गया है बिल्कुल। जो वुमेन हैं जैसे सोहिनी की तरह उनको किस तरह से मोलेस्ट करते हैं अपर कास्ट के लोग, उसको दिखाया गया। प्रेस, प्रीस्ट जो है उसका एटीट्यूड दिखाया गया है और गांधी जी जिनसे, जिनके विचारों से लोग बहुत ज़्यादा प्रभावित थे उसको भी इस नोवेल के अंदर प्रेजेंट किया गया है, उसे इग्नोर नहीं किया गया है। यहाँ पे अंग्रेजों के द्वारा लाई गई कुछ मशीनों की भी बात की गई है जिसमें कि फ्लश सिस्टम इसका एक एग्जाम्पल।
ये वीडियो यहीं पे ख़त्म होती है। If you like the video so like, share and subscribe us. Be with us. Good bye and take care friends.